उसने बरसों मेहनत करके प्रसिद्धि और धन कमाया, लेकिन अंदर से वो खोखला और पीड़ित था। सर्वशक्तिमान परमेश्वर के वचन पढ़कर उसे समझ आता है कि सत्य की खोज करना ही सही मार्ग है। वो उत्साहपूर्वक कर्तव्य पालन करने लगता है। लेकिन जब उसके काम और कर्तव्य के बीच तनाव पैदा हो जाता है तो वो भयंकर दुविधा में फंस जाता है। उसे एक को चुनना होगा। सही चयन करने में मददगार परमेश्वर के वचनों के मार्गदर्शन से उसे क्या एहसास होता है?
बचपन में मेरा परिवार काफ़ी गरीब था। गाँव के लोग अक्सर हमें धमकियाँ देते रहते थे। उनकी धमकियों के कारण जब मेरी माँ रोती तो मुझे बहुत बुरा लगता। मुझे लगता कि छोटी हैसियत के कारण लोग हमें हिकारत से देखते हैं और हमें कभी आगे बढ़ने का मौका नहीं मिलेगा। उस दौरान मेरे माता पिता अक्सर मुझसे कहते, गरीब बड़े शहरों में भी अकेले ही होते हैं और अमीरों से पहाड़ों पर भी लोग मिलने आते हैं। तुम बड़े होकर नाम कमाना और अपने परिवार का नाम रोशन करना। यह बात मेरे दिल में समा गई। मैंने हैसियत और सम्मान पाने के लिए जमकर कड़ी मेहनत की। 1986 में मैंने एक बड़ी राष्ट्रीय कंपनी के भर्ती प्रशिक्षण कार्यक्रम में भाग लिया। प्रशिक्षण के दौरान मैंने जमकर पढ़ाई की। हर महीने ग्रेड और व्यवहार में ऊँचे अंक हासिल किए। लेकिन इस सब के बावजूद मुझे निम्न प्रवेश स्तर का पद मिला, जबकि जिनके अंक मुझसे खराब थे, लेकिन पारिवारिक हैसियत ऊँची थी, उन्हें प्रबंधकीय पद मिल गए। मैं इस बात को सह नहीं पा रहा था। लगा कि अगर मुझे खुद को विशिष्ट दिखाना है तो सिर्फ़ अच्छा काम काफ़ी नहीं, बॉस की चापलूसी भी करना सीखना होगा। तब से मैं अक्सर बॉस के घर के काम में मदद करने लगा। जब वह बीमार होकर अस्पताल पहुँचा तो मैं उसके हर काम के लिए वहाँ मौजूद रहा। बॉस की नज़रों में चढ़ने के लिए मैं दुनिया भर की किताबें खरीदकर पढ़ने लगा ताकि अपना प्रबंधन कौशल सुधार सकूँ। कुछ ही सालों की मेरी मेहनत रंग लाई। मुझे पदोन्नति देकर वरिष्ठ प्रबंधन में जगह दी गई। कारखाने में मजदूर सिर हिलाकर मेरा अभिवादन करते और जब मैं काम से घर लौटता तो पड़ोसी मिलने आते थे। देखते ही देखते मैं अपने गाँव में बड़ा आदमी बन गया। लोग अपने काम के लिए मेरे पास आने लगे। यहाँ तक कि जो लोग पहले नाक भौं सिकोड़ते थे, उनके भी सुर बदल गए थे। वो दोस्ताना व्यवहार करने लगे थे।
सबके ध्यान का केंद्र बनना और भर भर कर तारीफें पाना मन को बहुत संतोष देता। उन्नीस सौ अट्ठानवे में 35 वर्ष की आयु में ही मैं कारखाने का निदेशक बन गया। लेकिन हैसियत और अधिकार पाकर भी मेरे अंदर एक बहुत बड़ी बेचैनी थी। चूँकि मैं ज़्यादा लोगों को जानता नहीं था, इसलिए अगर मैंने काम अच्छा नहीं किया तो शायद मैं अपनी मौजूदा हैसियत कायम न रख पाऊँ। तो मैं अपने काम में सावधानी बरतता, मानो तलवार की धार पर चल रहा हूँ। कुछ गलत होने पर नौकरी जाने का डर लगता। कारोबार बढ़ाने के लिए मैं ग्राहकों को दावतें देता, पीने पिलाने के लिए अक्सर उन्हें क्लबों में ले जाता। मुझे पता चला कि कुछ प्रबंधक तो ग्राहकों को पैसों के साथ औरतें भी मुहैया कराते हैं। मुझे यह बिल्कुल भी पसंद नहीं था। लेकिन तमाम सोच विचार के बाद आखिरकार मुझे समझौता करना ही पड़ा। उस दौरान मैं परेशान रहने लगा और मुझे नींद भी कम आने लगी। काम के दबाव और अपनी परेशानियों के चलते मुझे मधुमेह और उच्च रक्तचाप जैसी बीमारियाँ हो गईं। मेरा कोलेस्ट्रॉल बढ़ गया। आगे चलकर मेरी कंपनी पब्लिक से प्राइवेट एंटरप्राइज हो गई। दो तीन सौ कर्मचारी कंपनी के शेयर खरीदकर मालिक बन गए। तीन साल बाद कमाई बढ़ाने के लिए हमने चेयरमैन की योजना के अनुसार छोटे शेयरधारकों से शेयर खरीद लिए। ऐसे ही मैं और कुछ अन्य प्रमुख शेयरधारक करोड़पति बन गए। हमारी कंपनी हमारे क्षेत्र में कर राजस्व का प्रमुख स्रोत बन गई। मुझे अक्सर प्रांत की महत्वपूर्ण बैठकों में भाग लेना पड़ता था और मैं टीवी पर भी दिखता था। मेरे अहंकार को काफ़ी संतुष्टि मिल रही थी। देखा जाए तो मैं शीर्ष पर था और अमीरी का एक शानदार जीवन जी रहा था। लेकिन मेरे अंदर एक खालीपन और एक अजीब सी बेचैनी थी। रात को बिस्तर पर पड़ा अपने बारे में सोचा करता। इतने साल मैंने मन और आत्मा काम में झोंक कर हैसियत और ख्याति तो पा ली, लेकिन मैं अपनी गरिमा और स्वास्थ्य को बिल्कुल गंवा बैठा। क्या मुझे वाकई ऐसा जीवन जीना चाहिए? मेरे इस तरह जीवन जीने का आखिर क्या अर्थ है?
हाँ, हम चाहे कितना भी पैसा या प्रशंसा हासिल कर लें, मगर वो हमारे दिलों के खालीपन को नहीं भर सकता।
सही बात है, लेकिन व्यस्त जीवन में यह सब सोचने का समय नहीं मिला। मैं अपनी हैसियत और प्रतिष्ठा से इस तरह बंधा था कि आगे बढ़ते रहने के लिए मजबूर था।
लेकिन हैरानी की बात है, जब मैं अपने करियर के शिखर पर पहुँच रहा था, तभी प्रबंधन में मेरी चूक के कारण हमारे एक उत्पाद में गुणवत्ता की बड़ी समस्या खड़ी हुई, जिससे कंपनी को लाखों युआन का नुकसान हुआ। उस समय मेरी हालत बहुत बुरी हो गई थी। उस कंपनी में इतने बरसों में मैंने लगभग हर साल बहुत सुधार किए थे, लेकिन पिछले छह महीने कड़ी मेहनत के बाद भी मैं अपनी प्रतिष्ठा बर्बाद कर बैठा। ऐसा लगा कि जैसे मैं पहाड़ की चोटी से रसातल में जाकर गिर गया हूँ।
ये एक बड़ा आघात था।
हाँ, मेरी पीड़ा और वेदना के उस दौर में कुछ भाई बहनों ने सर्वशक्तिमान परमेश्वर के अंत के दिनों का सुसमाचार साझा किया। ईश वचन कहते हैं, मनुष्य का भाग्य परमेश्वर के हाथों से नियंत्रित होता है। तुम स्वयं को नियंत्रित करने में असमर्थ हो। मनुष्य हमेशा अपने लिए भागदौड़ करके भी स्वयं को नियंत्रित नहीं कर पाता। यदि तुम अपने भविष्य की संभावनाओं को जान सकते, यदि तुम अपने भाग्य को नियंत्रित कर सकते, तो क्या तुम तब भी एक सृजित प्राणी होते? एक और अंश है, मनुष्य का हृदय और आत्मा परमेश्वर के हाथ में है। उसके जीवन की हर चीज परमेश्वर की दृष्टि में रहती है। चाहे तुम यह मानो या ना मानो, कोई भी और सभी चीजें, चाहे जीवित हो या मृत, परमेश्वर के विचारों के अनुसार ही जगह बदलेंगी, परिवर्तित, नवीनीकृत और गायब होंगी। परमेश्वर सभी चीजों को इसी तरीके से संचालित करता है। आमीन।
आमीन।
इन्हें पढ़कर मुझे एहसास हुआ कि हमारा भाग्य और हर चीज सिर्फ परमेश्वर के हाथों में ही है।
हाँ,
हम अपने करियर में सफल होंगे या नहीं, इस पर हमारा कोई भी नियंत्रण नहीं है।
सही है।
इस पर गौर किया तो लगा कि यह सच है। शुरू शुरू में मेरा यही लक्ष्य था कि मैं अपने प्रयास से अपना करियर बनाऊँगा, लेकिन मैं बुरी तरह विफल रहा। इससे मुझे पता चला कि हमारा भाग्य हमारे नियंत्रण में नहीं है।
हाँ,
मुझे ये वचन व्यवहारिक और बहुत ही सही लगे। सर्वशक्तिमान परमेश्वर के वचन पढ़कर यकीन हुआ कि ये ईश कार्य है और मैंने उसे स्वीकार लिया।
उसे स्वीकारने के बाद हमें अपने जीवन को बदलने का मौका दिया जाता है।
सही बात है। फिर मैंने ईश वचनों का एक और अंश पढ़ा।
मैं सभी राष्ट्रों, सभी देशों और यहाँ तक कि सभी उद्योगों के लोगों से विनती करता हूँ कि परमेश्वर की वाणी को सुनें, परमेश्वर के कार्य को देखें और मानव जाति के भाग्य पर ध्यान दें, ताकि परमेश्वर को सर्वाधिक पवित्र और सम्माननीय, सर्वोच्च और आराधना का एकमात्र लक्ष्य बनाएँ और संपूर्ण मानव जाति को परमेश्वर के आशीष के अधीन जीने की अनुमति दें। ठीक उसी तरह से जैसे अब्राहम के वंशज यहोवा की प्रतिज्ञाओं के अधीन रहे थे और ठीक उसी तरह से जैसे आदम और हव्वा जिन्हें परमेश्वर ने सबसे पहले बनाया था, अदन के बगीचे में रहे थे। आमीन।
आमीन।
परमेश्वर के वचनों का मुझ पर गहरा प्रभाव पड़ा। मैंने अपना आधा जीवन सफलता के लिए संघर्ष करते हुए बिताया था। अपने साथियों से श्रेष्ठ होने का लक्ष्य हासिल कर लिया था, नाम कमा लिया था और अपनी अहंकारी इच्छाएँ भी पूरी कर ली थीं। फिर भी मुझे अंदर खालीपन और पीड़ा महसूस होती थी। मुझे एहसास हुआ कि सत्य खोजने के लिए परमेश्वर के सामने आना, उसकी आराधना करना ही परमेश्वर का आशीर्वाद पाने का तरीका है। मैंने परमेश्वर के आगे शपथ ली कि मैं आस्था का अभ्यास कर परमेश्वर का अनुसरण करूँगा। दो महीने बाद मैं अपनी कलीसिया में समूह अगुआ बन गया। मैं सभाओं के आयोजन का प्रभारी था। मैं उत्साहित था, परमेश्वर की इच्छा को मानने और कर्तव्य निभाने को तैयार था। हमारा सभा स्थल मेरे कार्यस्थल के पास ही था, इसलिए अक्सर सहकर्मियों से मुलाकात हो जाती थी। समय बीतने के साथ साथ मेरी घबराहट बढ़ने लगी। अगर बॉस को पता चल गया कि मैं विश्वासी हूँ तो मेरी बहुत ही आलोचना होगी, शर्मिंदा होना पड़ेगा। यह भी हो सकता है कि मुझे कंपनी से निकाल दिया जाए। तब न प्रतिष्ठा बचेगी और न रुतबा, जिनके लिए मैंने अपना आधा जीवन खपा दिया था। पर फिर मैंने सोचा, परमेश्वर में विश्वास रखकर मुझे कुछ सत्य समझ आ गया है और मैं बहुत सी बुराइयों से बच गया हूँ। मुझे पूरा यकीन है कि परमेश्वर में विश्वास रखना, सत्य खोजना और कर्तव्य पालन करना ही सही मार्ग है। यही मेरे जीवन की सबसे मूल्यवान और सार्थक चीज़ है। तो चाहे जो हो, मैं इसे नहीं छोड़ सकता।
हाँ।
उसके बाद मैंने बेबस महसूस करना बंद कर दिया और सभा आयोजित कर अपना कर्तव्य निभाता रहा।
हम्म।
कुछ समय बाद बॉस को परमेश्वर में मेरी आस्था और सभाओं में भाग लेने का पता चल गया। एक बार मैं कंपनी की बैठक में नहीं गया तो चेयरमैन ने मेरी तलाश में लोगों को भेजकर यह भी पता लगाने को कहा कि कलीसिया सभा कहाँ है। दूसरी बार मैं एक सभा में जा रहा था। चेयरमैन को पता चला तो उसने जानबूझकर मध्य प्रबंधकों की बैठक बुला ली और ठीक मेरे बगल में बैठ गया ताकि मैं जा ना सकूँ।
यह स्थिति मेरे लिए वाकई मुश्किल थी। सभाओं में जाता तो विवश महसूस करता। उस दौरान मुझे घुटन महसूस होती। यह स्थिति मुझे परमेश्वर में आस्था रखने और कर्तव्य निभाने से रोक रही थी। मैंने परमेश्वर से प्रार्थना की कि मेरा मार्गदर्शन करे। फिर मैंने परमेश्वर के वचनों का एक अंश पढ़ा। तुम्हें जानना चाहिए कि अब मुझे कैसे संतुष्ट करना है, कैसे अपनी आस्था में सही पथ पर आना है। अब मैं तुम्हारी निष्ठा और आज्ञाकारिता, तुम्हारा प्रेम और गवाही चाहता हूँ। यहाँ तक कि अगर तुम इस समय नहीं जानते कि गवाही क्या होती है, प्रेम क्या होता है, तो तुम्हें अपना सब कुछ मेरे पास लेकर आना चाहिए। और जो एकमात्र खजाना तुम्हारे पास है, तुम्हारी निष्ठा और आज्ञाकारिता, उसे मुझे सौंप देना चाहिए। तुम्हें जानना चाहिए कि मेरे द्वारा शैतान के पराजय की गवाही मनुष्य की निष्ठा और आज्ञाकारिता में है, साथ ही मनुष्य के ऊपर मेरी संपूर्ण विजय की गवाही भी। आमीन।
आमीन।
परमेश्वर के वचनों से मुझे एहसास हुआ कि जीवन में हमारे सामने हालात कैसे भी हों, हमें समर्पण का अभ्यास कर परमेश्वर की आज्ञा माननी होगी, उसके लिए गवाही देनी होगी।
हाँ।
उस वक्त मुझे आस्था का अभ्यास करते दो साल हो गए थे। हालाँकि मैंने बाहर से कर्तव्य निभाया, पर अपने काम के आगे बेबस महसूस करता था। चिंता होती थी कि मुझे निकाल दिया जाएगा, मैं रुतबा खो दूँगा। तो मैं मन लगाकर अपना कर्तव्य नहीं निभा पाया। कई बार तो अपनी सभाओं और कर्तव्य को अपने काम से प्रभावित होने दिया। मैंने गवाही कहाँ दी? फिर परमेश्वर के वचनों का एक अंश याद आया।
क्या इसे मैं पढ़ सकता हूँ?
<laughs> जरूर, ये रहा।
ठीक है। अपने विश्वास में पतरस ने हर बात में परमेश्वर को संतुष्ट कर उससे आई चीजों का पालन करना चाहा। रत्ती भर शिकायत के बिना वो ताड़ना और न्याय, साथ ही शुद्धिकरण, घोर पीड़ा और अपने जीवन की वंचनाओं को स्वीकार कर पाता था, जिनमें से कुछ भी परमेश्वर के प्रति उसके प्रेम को बदल नहीं सका। क्या यह परमेश्वर के प्रति सर्वोत्तम प्रेम नहीं था? क्या यह परमेश्वर के सृजित प्राणी के कर्तव्य की पूर्ति नहीं थी? आमीन।
आमीन। अपनी आस्था में पतरस ने परमेश्वर से प्रेम किया। प्रभु यीशु का बुलावा आने पर वह फौरन अपनी नाव छोड़कर उसके पीछे चला गया।
कठिनाइयों का सामना करके भी उसने परमेश्वर की इच्छा पूरी करनी चाहिए। उसे क्रूस पर लटका दिया गया। वह परमेश्वर को प्रेम कर पाया, मृत्यु तक आज्ञाकारी रहा। उसने परमेश्वर के लिए शानदार गवाही दी। उसने एक मूल्यवान और सार्थक जीवन जिया।
सही कहा।
मैंने आस्था के अभ्यास और परमेश्वर के अनुसरण का फैसला किया था। मुझे परमेश्वर से प्रेम करने, उसे संतुष्ट करने में पतरस का अनुसरण करना चाहिए और यही बिल्कुल सही फैसला होगा।
हाँ।
मैंने याद किया कि कैसे मैं अपनी आधी ज़िंदगी रिश्वत लेता देता रहा, पतित होता रहा, रुतबे के लिए झूठ बोले। मेरे जीवन में बहुत दुख था। अगर सच कहूँ तो मेरी जवानी इसी तरह बीत गई। आखिर में परमेश्वर द्वारा सही मार्ग दिखाए जाने के बाद भी मैं अपने काम के आगे बेबस था। आस्था का अभ्यास कर अपना कर्तव्य नहीं निभा पाता था। इस तरह काम करता रहा तो मेरे जीवन में प्रगति कैसे होगी?
हाँ।
परमेश्वर के जब ये वचन याद आए, समय किसी की प्रतीक्षा नहीं करता, तो मुझमें जल्दबाजी की भावना आ गई। इस धरती पर पचास साल रहने के बाद मुझे अंत के दिनों में परमेश्वर का अनुग्रह स्वीकारने, सत्य खोजने और परमेश्वर का उद्धार पाने का मौका मिला। यह परमेश्वर की दया से हुआ। मुझे आस्था में लापरवाही करना बंद करना होगा। इसके बाद मैंने अपनी नौकरी छोड़ने की सोची, ताकि अपना सारा समय और ऊर्जा सत्य खोजने और अपना कर्तव्य निभाने में लगा सकूँ।
परमेश्वर का धन्यवाद। अच्छा है जो आप में सत्य खोजने और परमेश्वर के लिए खुद को खपाने की इच्छा जगी।
हाँ, मगर फिर ख्याल आया कि मैं अपनी आधी ज़िंदगी कड़ी मेहनत करके एक बड़ा शेयरधारक बना था। मेरा कई मिलियन युआन का पोर्टफोलियो था और मेरे बहुत सारे प्रशंसक भी थे। अगर मैंने अपनी नौकरी छोड़ी तो मैं मामूली इंसान बन जाऊँगा, तो फिर कौन मेरा सम्मान करेगा? दोस्त, रिश्तेदार, बॉस और सहकर्मी सब नीची नज़रों से देखेंगे और मुझे बेवकूफ़ कहेंगे। इस तरह मैं उनसे नज़रें कैसे मिला पाऊँगा? यह ख्याल आते ही मैं उलझन में पड़ गया।
हाँ।
मैंने परमेश्वर से प्रार्थना की, उससे मुझे हिम्मत देने को कहा, ताकि खुद को अपने काम की बेड़ियों और रुकावटों से मुक्त कर सकूँ। खोज के दौरान मुझे ईश वचनों का यह अंश दिखा।
सर्वशक्तिमान परमेश्वर कहते हैं, शैतान मनुष्य के विचारों को नियंत्रित करने के लिए प्रसिद्धि और लाभ का तब तक उपयोग करता है जब तक सभी लोग प्रसिद्धि और लाभ के बारे में ही नहीं सोचने लगते।
वे प्रसिद्धि और लाभ के लिए संघर्ष करते हैं, प्रसिद्धि और लाभ के लिए कष्ट उठाते हैं, प्रसिद्धि और लाभ के लिए अपमान सहते हैं, प्रसिद्धि और लाभ के लिए अपना सर्वस्व बलिदान कर देते हैं और प्रसिद्धि और लाभ के लिए कोई भी फैसला या निर्णय ले लेते हैं। इस तरह शैतान लोगों को अदृश्य बेड़ियों से बांध देता है और उनमें उन्हें उतार फेंकने का न तो सामर्थ्य होता है न साहस। वे अनजाने ही ये बेड़ियां ढोते हैं और बड़ी कठिनाई से पैर घसीटते हुए आगे बढ़ते हैं। इस प्रसिद्धि और लाभ के लिए मानव जाति परमेश्वर से दूर हो जाती है, उसके साथ विश्वासघात करती है और अधिकाधिक दुष्ट होती जाती है। इसलिए इस प्रकार एक के बाद एक पीढ़ी शैतान की प्रसिद्धि और लाभ के बीच नष्ट होती जाती है। अब शैतान की करतूतें देखते हुए क्या उसके भयानक इरादे एकदम घिनौने नहीं हैं? हो सकता है आज शायद तुम लोग शैतान के भयानक इरादों की असलियत न देख पाओ, क्योंकि तुम लोगों को लगता है कि व्यक्ति प्रसिद्धि और लाभ के बिना नहीं जी सकता। तुम लोगों को लगता है कि अगर लोग प्रसिद्धि और लाभ पीछे छोड़ देंगे तो वे आगे का मार्ग नहीं देख पाएंगे, अपना लक्ष्य देखने में समर्थ नहीं हो पाएंगे। उनका भविष्य अंधकारमय, धुंधला और विषादपूर्ण हो जाएगा। परंतु धीरे धीरे तुम लोग समझ जाओगे कि प्रसिद्धि और लाभ वे विकट बेड़ियां हैं जिनका उपयोग शैतान मनुष्य को बांधने के लिए करता है। जब वो दिन आएगा, तुम पूरी तरह से शैतान के नियंत्रण का विरोध करोगे और उन बेड़ियों का विरोध करोगे जिनका उपयोग शैतान तुम्हें बांधने के लिए करता है। जब वो समय आएगा कि तुम वे सभी चीजें निकाल फेंकना चाहोगे जिन्हें शैतान ने तुम्हारे भीतर डाला है, तब तुम शैतान से अपने आप को पूरी तरह से अलग कर लोगे और उस सबसे घृणा करोगे जो शैतान तुम्हारे लिए लाया है। तभी मानव जाति को परमेश्वर के प्रति सच्चा प्रेम और तड़प होगी।
आमीन।
आमीन।
परमेश्वर ने उजागर किया कि कैसे शैतान शोहरत का लालच देकर लोगों को नुकसान पहुंचाता है।
हाँ, परमेश्वर के वचनों से मुझे एहसास हुआ कि मैं अपना काम छोड़कर अपने कर्तव्य में सारी ऊर्जा इसलिए नहीं लगा पाया क्योंकि शैतान ने शोहरत और धन की बेड़ियों से मुझे काबू में कर रखा था। उसने मेरे लिए जाल बिछाया था। शैतान ने शोहरत और धन के इस्तेमाल से मुझे बहकाया और भ्रष्ट किया, जिसके कारण मैं इनके पीछे भागा, परमेश्वर से दूर हुआ और उसे धोखा दिया। मैं छोटा था तब मेरा परिवार गरीब था, हमें ताने सुनने पड़ते थे, दूसरों का अनादर सहना पड़ता था। भीड़ से ऊपर उठो और पूर्वजों का नाम करो, आदमी ऊपर की ओर जाने के लिए संघर्ष करता है, पानी नीचे की ओर बहता है, ऐसे शैतानी फलसफे मुझमें भरे थे। मैंने इन धारणाओं को सर्वोच्च सत्य मान लिया और एक अमीर इंसान की तरह जीने की कसम खा ली। इसी कारण मैं अपनी गरिमा भुलाकर अपने बॉस के सामने गिड़गिड़ाता और उसकी ज़्यादा से ज़्यादा चापलूसी करता था। फिर जब मुझे रुतबा मिला तो चिंता सताती कि दूसरे मेरे खिलाफ साजिश रच रहे थे। तो रुतबा जमाने के लिए मैंने अपने जमीर के खिलाफ जाकर क्लाइंट को पैसों और वेश्याओं की रिश्वत दी। मैं हमेशा आशंकित महसूस करता था। डर था कि मेरे पापों का घड़ा भर जाएगा। ऊँचा रुतबा पाने के लिए मैंने कष्ट उठाकर एक कंपनी खड़ी की। यह उल्टा तैरने जैसा था। मुझे एक पल का आराम नहीं था। आखिरकार मैं बुरी तरह थक कर बीमार पड़ गया। जब मेरे पास कोई रुतबा और ताकत नहीं थी तो मैं इन्हें पाने की कोशिश करता था। पर जब यह सब कुछ मिल गया तो लोगों की खातिरदारी करने लग गया। मैं दुनिया के बुरे चलन अपनाने को मजबूर था। लगता ही नहीं था कि मैं इंसान हूँ। मैं जरा भी शांत और स्थिर नहीं था। हमेशा आशंकित रहता था। एक कष्टदायी जीवन जी रहा था। शैतान ने मुझे सताने के लिए शोहरत और धन का इस्तेमाल किया।
सही कहा।
मैंने इस तथ्य पर भी विचार किया कि कैसे कुछ मशहूर और अमीर लोग दौलत शोहरत होने और कामयाबी मिलने के बाद भी वो नशे करते हैं, आत्महत्या कर लेते हैं या जेल चले जाते हैं।
हम्म
शोहरत और धन से पल भर की प्रतिष्ठा मिल जाती है, पर इससे तन मन में सिर्फ़ खोखलापन और कष्ट ही होता है।
सही कहा।
तब जाकर मुझे एहसास हुआ कि जिस शोहरत और धन की चाह शैतान हमारे अंदर डालता है, वह एक नकारात्मक चीज़ है। यह हमारे साथ खेलने और हमें नुकसान पहुँचाने का शैतान का तरीका है। इससे इंसान केवल भ्रष्ट होकर नुकसान उठाता है। इससे लोगों की इंसानियत छिन जाती है और वो राक्षस बन जाते हैं।
हाँ।
शोहरत और धन की चाह सच्चा मार्ग नहीं है। इनसे इंसान और ज़्यादा भ्रष्ट और पीड़ित हो जाता है।
सही कहा। परमेश्वर के वचनों के पोषण और सिंचन का आनंद उठाकर मैं समझा कि सिर्फ़ सत्य खोजकर, परमेश्वर में श्रद्धा रखकर और एक सृजित प्राणी का कर्तव्य निभाकर ही मैं एक मूल्यवान और सार्थक जीवन जी पाऊँगा।
हाँ।
मैं शोहरत और धन के पीछे भागकर अपनी ज़िंदगी बर्बाद करने के जाल में नहीं फंस सकता। इनसे मुक्त होने के लिए मुझे परमेश्वर पर विश्वास रखना होगा। कर्तव्य अच्छे से निभाना होगा। सत्य खोजकर सार्थक जीवन जीना होगा। यह एहसास होते ही मैंने नौकरी छोड़ने का फैसला कर लिया।
हम्म। क्या इस्तीफा आसानी से स्वीकार हो गया?
यह इतना आसान नहीं था। कंपनी में मेरी ज़िम्मेदारी बड़ी थी, इसलिए मैं जानता था कि अगर मैंने इस्तीफा देना चाहा तो चेयरमैन मंजूर नहीं करेगा। इसलिए मैंने चेयरमैन से बीमारी के लिए लंबी छुट्टी मांगने का फैसला किया। मगर शायद उसे मेरा इरादा मालूम पड़ गया और उसने कहा, मैं इस पर साइन नहीं करूँगा। अगर मैंने तुम्हें बीमारी की छुट्टी दे दी तो उसके बाद तुम इस्तीफा दे दोगे। समझ नहीं आया कि मैं उसे क्या बोलूँ। अगर उसने मुझे इस्तीफा नहीं देने दिया और मैंने बात आगे बढ़ाई तो क्या वह मुझसे नाराज़ नहीं होगा? मेरी इक्विटी पूंजी अब भी कंपनी में लगी थी। अगर उसने मुश्किलें खड़ी करके पैसे नहीं निकालने दिए तो क्या होगा? उस दौरान मेरे लिए इस्तीफा देना बड़ी मुश्किल समस्या बन गई। मुझे समझ नहीं आ रहा था मैं क्या करूँ। तो मैं परमेश्वर से प्रार्थना करके राह दिखाने की विनती करता रहा। एक दिन परमेश्वर के वचनों का यह अंश याद आया।
सर्वशक्तिमान परमेश्वर कहते हैं, जब अब्राहम ने अपना हाथ आगे बढ़ाया और अपने बेटे को मारने के लिए छुरी ली, तो क्या उसके कार्यकलाप परमेश्वर द्वारा देखे गए थे? वे देखे गए थे। समूची प्रक्रिया में आरंभ से जब परमेश्वर ने कहा कि अब्राहम इसहाक का बलिदान करे, उस समय तक जब अब्राहम ने अपने पुत्र का वध करने के लिए वास्तव में छुरी उठा ली, परमेश्वर ने अब्राहम का हृदय देखा और पहले परमेश्वर के बारे में उसकी नासमझी, अज्ञानता और गलतफहमी चाहे जो रही हो, किंतु उस समय अब्राहम का हृदय परमेश्वर के प्रति सच्चा और ईमानदार था।
और वो परमेश्वर के द्वारा दिए गए पुत्र इसहाक को सचमुच परमेश्वर को लौटाने जा रहा था। परमेश्वर ने उसमें आज्ञाकारिता देखी, ठीक वही आज्ञाकारिता जो उसने चाही थी।
आमीन।
आमीन।
अब्राहम के अनुभव से मुझे बहुत प्रेरणा मिली। मैंने देखा कि परमेश्वर बस यही चाहता है कि हम ईमानदार रहकर उसकी आज्ञा मानें। जब परमेश्वर ने अब्राहम को उसके इकलौते बेटे इसहाक का बलिदान देने को कहा, तो अब्राहम ने परमेश्वर को संतुष्ट करने के लिए बेटे का त्याग किया। परमेश्वर ने देख लिया कि अब्राहम का दिल उसके प्रति सच्चा था।
हाँ।
फिर मैंने अपने बर्ताव पर चिंतन किया। भले ही मैं यह दावा करता था कि मेरी आस्था मेरे जीवन का सबसे जरूरी और बड़ा हिस्सा है, और यह कि मैं इस्तीफा देकर अपना कर्तव्य निभाना चाहता हूं, ये बस निरर्थक बातें थीं। मैंने अपना सच्चा दिल नहीं सौंपा था। मुझे चिंता थी कि इस्तीफे की बात पर चेयरमैन नाराज हो जाएगा और मैं पैसे वापस नहीं ले पाऊंगा। मुझे सिर्फ अपने फायदों की चिंता थी। अब्राहम ने परमेश्वर को अपना इकलौता बेटा सौंप दिया। मुझे तो बस अपनी नौकरी से इस्तीफा देना था, मैं ये भी नहीं कर सका। मेरा दिल परमेश्वर के लिए सच्चा नहीं था। क्या मैं बस उसे धोखा नहीं दे रहा था?
सच है।
यह एहसास होने पर मैंने कसूरवार महसूस किया। मैंने परमेश्वर से प्रार्थना की, हे परमेश्वर, मैं इस्तीफा देना चाहता हूं ताकि अपना कर्तव्य निभाने पर ध्यान दे सकूं, पर मैं ऐसा नहीं कर पा रहा। हे परमेश्वर, अब मैं और धोखा नहीं देना चाहता। मैं अपनी नौकरी छोड़कर कर्तव्य निभाने के लिए तैयार हूं। प्रार्थना के बाद चेयरमैन के साथ अपने इस्तीफे के बारे में चर्चा करने की हिम्मत मिली। अंत में उसने मुझे छह महीनों की छुट्टी दे दी, पर मैंने इस्तीफा देने का मन बना लिया था। इसी तरह छह महीने बीत गए। कंपनी से संबंध बनाए रखने के लिए मैंने छुट्टी बढ़वानी चाहिए ताकि पैसे वापस ले सकूं। मगर चेयरमैन ने कहा कि वह प्रांतीय राजधानी में हमारी सेल्स कंपनी में था। उसने छुट्टी बढ़ाने के लिए मुझे अकेले में मिलने को कहा। मगर जब हम मिले तो उसने मेरी छुट्टी बढ़ाने की बात ही नहीं की। बस मुझे कंपनी के अलग अलग विभागों की सैर कराने लगा। सभी दफ्तर शानदार ढंग से सजे थे और बहुत अच्छे थे। सभी लोग अपने काम में व्यस्त थे। हर विभाग के मैनेजर ने मुझे डायरेक्टर वांग कहकर बुलाया।
आह, मैं फिर से लालच के जाल में फंस चुका था। मैंने सोचा, इस कंपनी में अभी भी मेरा इतना प्रभाव है, इस कंपनी में मेरा बड़ा हिस्सा है और मैं आज भी इस कंपनी का लीडर हूँ। पिछले दो सालों में हमारी कंपनी ने बहुत मुनाफा कमाया है। अगर मैं अपना कर्तव्य त्याग कर यहाँ काम करता रहा, तब तो मैं यहाँ पर बहुत पैसे कमा पाऊँगा और धन दौलत ऐशो आराम की ज़िंदगी बिता पाऊँगा। आगे की पीढ़ियाँ भी इज़्ज़त की ज़िंदगी जिएँगी। यह ख्याल आने पर मैं थोड़ा बहक गया।
वाकई बहुत लालच आया होगा।
हाँ, मगर फ़ौरन पता लग गया कि मेरी हालत सही नहीं थी और मैंने तुरंत अपने मन में परमेश्वर को पुकारा। तभी मुझे प्रभु यीशु के वचन याद आए, तुम परमेश्वर और धन दोनों की सेवा नहीं कर सकते। मैंने बाइबल की वह कहानी भी याद की जिसमें शैतान प्रभु यीशु को ललचाने की कोशिश करता है। फिर इबलीस उसे एक बहुत ऊँचे पहाड़ पर ले गया और सारे जगत के राज्य और उसका वैभव दिखाकर उससे कहा कि यदि तू गिरकर मुझे प्रणाम करे तो मैं यह सब कुछ तुझे दे दूँगा। तब यीशु ने उससे कहा, हे शैतान, दूर हो जा, क्योंकि यह लिखा है, तू अपने परमेश्वर को प्रणाम कर और केवल उसी की उपासना कर।
आमीन।
क्या चेयरमैन अपने शानदार दफ्तर और काम के अच्छे माहौल का दिखावा करके मुझे कंपनी में बने रहने का लालच देने की भरपूर कोशिश नहीं किए जा रहा था? क्या यह सब शैतान की ही कारगुजारी नहीं थी?
हम्म।
शैतान रुतबे और धन से मुझे ललचाने की कोशिश कर रहा था ताकि मैं परमेश्वर और अपने कर्तव्य को छोड़ दूँ, शैतान को अपना शोषण करने दूँ। मुझे शैतान की धूर्त साजिश में नहीं फंसना था।
परमेश्वर का धन्यवाद। अगर मुझे परमेश्वर का मार्गदर्शन नहीं मिलता तो मैं लालच में आ जाता।
हाँ, इसके बाद मैंने तीन महीने की और छुट्टी ले ली। जब तीन महीने खत्म होने को आए तो मैंने सोचा, मैं इस तरह छुट्टियाँ माँगता नहीं रह सकता। अगर मुझे कर्तव्य निभाने के लिए कंपनी के साथ अपने संबंध तोड़ने हैं तो फिर मुझे अपने शेयर बेचने होंगे। पर साल में एक ही दिन ऐसी बिक्री की अनुमति होती है। अगर चेयरमैन ने शेयर नहीं बेचने दिए तो उसके पास इक्विटी पूंजी में अब भी मेरे डेढ़ मिलियन रखे हैं। अगर उसने वह वापस नहीं किया तो मैं कंगाल होकर सड़क पे आ जाऊँगा। वो पैसे मेरे खून पसीने की कमाई थे।
उस दौरान मैं पूरे दिन यही सोचता रहता था। कर्तव्य न निभा पाने के कारण दुखी रहता था। मन ही मन मैंने परमेश्वर से प्रार्थना की, इस उलझन से आज़ाद करने के लिए और रास्ता दिखाने को कहा। बाद में अपने शेयर पर चर्चा करने के लिए मैं चेयरमैन से मिला, पर उसने मुझे शेयर नहीं बेचने दिए। मुश्किलें खड़ी करते हुए उसने कहा, अगर तुम कंपनी छोड़ना चाहते हो तो तुम्हें अपने कुछ शेयर कंपनी के पास छोड़ने होंगे। मुझे यह बात बिल्कुल भी मंजूर नहीं थी। मैंने यह पैसे कमाने में बहुत मेहनत की थी। उस पल मुझे एहसास हुआ कि शैतान फिर से मुझे ललचाने की कोशिश कर रहा था। मुझे ईश वचन का अंश याद आया।
सर्वशक्तिमान परमेश्वर कहते हैं, अपने हृदय में अय्यूब गहराई से मानता था कि उसके पास जो कुछ भी था वो सब परमेश्वर द्वारा उसे प्रदान किया गया था और उसके अपने श्रम की उपज नहीं था। इस प्रकार वो इन आशीषों को कोई ऐसी चीज के रूप में नहीं देखता था जिसका लाभ उठाया जाए, बल्कि इसके बजाय उसने अपने जीवित रहने के सिद्धांतों का सहारा लेकर उस मार्ग को अपनी पूरी शक्ति से थामे रखा जो उसे थामना ही चाहिए था। उसने परमेश्वर की आशीषों को संजो कर रखा और उनके लिए धन्यवाद दिया, किंतु वो आशीषों से आसक्त नहीं था, न ही उसने और अधिक आशीषों की खोज की। ऐसी थी उसकी प्रवृत्ति संपत्ति के प्रति। उसने आशीष प्राप्त करने के खातिर न तो कभी कुछ किया था, न ही वो परमेश्वर के आशीषों के अभाव या हानि से चिंतित या व्यथित था। वो परमेश्वर के आशीषों के कारण न तो खुशी से पागल या उन्मत्त हुआ था, न ही उसने बारंबार आनंद लिए गए इन आशीषों के कारण परमेश्वर के मार्ग की उपेक्षा की या परमेश्वर का अनुग्रह विस्मृत किया था।
अपनी संपत्ति के प्रति अय्यूब की प्रवृत्ति लोगों के समक्ष उसकी सच्ची मानवता को प्रकट करती है। सबसे पहले अय्यूब लोभी मनुष्य नहीं था और अपने भौतिक जीवन में संकोची था। दूसरे, अय्यूब को कभी ये चिंता या डर नहीं था कि परमेश्वर उसका सब कुछ ले लेगा, जो उसके हृदय में परमेश्वर के प्रति आज्ञाकारिता की उसकी प्रवृत्ति थी। अर्थात उसकी कोई मांगें या शिकायतें नहीं थीं कि परमेश्वर उससे कब ले अथवा ले या नहीं, और उसने कारण नहीं पूछा कि क्यों ले, बल्कि परमेश्वर की व्यवस्थाओं का पालन भर करने की चेष्टा की। तीसरे, उसने कभी ये नहीं माना कि उसकी संपत्तियाँ उसकी अपनी मेहनत से आई थीं, बल्कि ये कि वे परमेश्वर द्वारा उसे प्रदान की गई थीं। ये परमेश्वर में अय्यूब की आस्था थी और उसके दृढ़ विश्वास का संकेत है।
आमीन।
आमीन।
परमेश्वर के वचनों ने दिखाया कि कैसे अय्यूब ने इतना सारा धन कमाया पर कभी उससे लगाव नहीं रखा, बल्कि परमेश्वर के प्रति समर्पित होने और आराधना को महत्व दिया। अपनी सारी धन दौलत खोकर भी वह परमेश्वर की स्तुति और गुणगान कर पाया। मुझे अय्यूब की कहानी बहुत प्रेरक लगी। मैं जानता था कि मुझे भी अय्यूब की तरह धन दौलत छोड़कर परमेश्वर को संतुष्ट करना होगा।
हाँ।
ऐसा सोचकर मैं दो लाख युआन के शेयर छोड़ने को राजी हो गया। पर चेयरमैन को लगा कि इतना काफी नहीं था। उसने मुझे और शेयर छोड़ने को कहा। इतने सारे पैसे छोड़ना मेरे लिए आसान नहीं था। तो मैंने परमेश्वर से प्रार्थना की। तभी मुझे एहसास हुआ कि इस बार शैतान मुझे रोकने और काबू करने के लिए पैसों का इस्तेमाल कर रहा था। मुझे अपनी दौलत खोने की कीमत पर शैतान के बहकावे में नहीं आना चाहिए। मुझे गवाही देकर शैतान को नीचा दिखाना होगा।
हाँ।
फिर मैंने पाँच लाख युआन के शेयर छोड़ दिए और उसने मुझे कंपनी से निकल जाने दिया। उसके बाद मैं आस्था का अभ्यास कर कर्तव्य निभाने में ध्यान लगा पाया।
हाँ। परमेश्वर के मार्गदर्शन से ही आप शोहरत और धन के बंधन से मुक्त हो पाए होंगे।
हाँ, बाद में भ्रष्टाचार और रिश्वतखोरी के आरोप में एक काउंटी कमेटी सेक्रेटरी को जेल हो गई। इससे उसका मानसिक संतुलन पूरी तरह से बिगड़ गया। मैंने सोचा, शोहरत और धन के पीछे भागने के यही नतीजे होते हैं।
हाँ।
याद आया कि कैसे मैं रुतबा पाने के लिए भी तोहफे दिया करता था, रिश्वत लेता देता था, पतन और भ्रष्टाचार में गिरता जा रहा था। अगर मैंने कंपनी नहीं छोड़ी होती तो शायद मेरा भी बिल्कुल यही अंत होता। सर्वशक्तिमान परमेश्वर के वचनों ने मुझे शोहरत और धन के बंधनों से मुक्त किया और शैतान की लालच से बचाए रखा। मैंने परमेश्वर का तहे दिल से धन्यवाद किया। बीते सालों में मैंने लगातार अपना कर्तव्य निभाया है। भाई बहनों के साथ मिलकर अक्सर परमेश्वर के वचनों पर सभा और संगति की है। काफी सारा सत्य जान चुका हूं। मुझे कई सांसारिक चीजों की परख हो गई है। मैं इन ईश वचनों पर अक्सर मनन करता हूं। लोगों का पूरा जीवन परमेश्वर के हाथों में है और अगर परमेश्वर के सामने लिया गया उनका संकल्प नहीं होता तो मनुष्यों की इस खोखली दुनिया में व्यर्थ रहने के लिए कौन तैयार होता? कोई क्यों परेशानी उठाता? दुनिया में अंदर और बाहर भागते हुए अगर वो परमेश्वर के लिए कुछ ना करे तो क्या उसका जीवन व्यर्थ नहीं जाएगा?
आमीन।
सच में जिंदगी बहुत छोटी है। मैंने अपनी आधी जिंदगी शैतान के प्रभाव क्षेत्र में बिता दी। धन और शोहरत के पीछे भागता रहा, सबसे बेहतर बनना चाहा। शैतान ने मेरे साथ खिलवाड़ कर मेरा शोषण किया। मैं दुखी, एक खोखला और निरर्थक जीवन जी रहा था। परमेश्वर की दया और अनुग्रह से ही मुझे उसके अंत के दिनों का उद्धार मिल पाया। मैं उसके लिए खुद को खपा पाया, एक सृजित प्राणी का कर्तव्य निभा सका। उसके बिना मैं सारा जीवन बर्बाद कर देता।
यही सच है।
कलीसिया में अपना कर्तव्य निभाकर भले ही मेरा रुतबा और धन दौलत पहले जैसा ना हो, पर अब मैं एक मुक्त जीवन जीता हूं। मेरा मन भी शांत हो गया है। लगता है कि मैं इंसान की तरह जीवन बिता पाया हूं। यह सब परमेश्वर द्वारा मुझे सही मार्ग दिखाए जाने से ही मुमकिन हुआ। परमेश्वर के प्रेम और उद्धार के लिए उसका धन्यवाद।
आमीन।
परमेश्वर का धन्यवाद।